nagpur शहर से सटे ग्रामीण इलाकों में गोटाल पांजरी, शंकरपुर और श्रीहरिवेड़ा में बड़ी संख्या में बड़ी-बड़ी टाउनशिप जैसे कि green city 1, green city 4, Kasturi square, Kasturi Nagari, Singapore city, Sai Nagari जैसी बड़ी बस्तियों का निर्माण हुआ है और कई टाउनशिप निर्माणाधीन है।
यहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि बिल्डर ने एनएमआरडीए से निर्माण पूर्व बाकायदा अनुमति ली है। बुनियादी सुविधाओं के विकास पर होने वाले व्यय का भी नियमानुसार भुगतान किया गया है और इसके पश्चात निर्माण कार्य हुआ है। अब इस पूरे इलाके को सुंदर और स्वस्थ रखने की पूरी जिम्मेदारी nagpur महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण की है, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। इस क्षेत्र में कोई सीवेज लाइन नहीं होने के कारण टाउनशिप के निवासियों को मलमूत्र और सीवेज की सारी गंदगी टाउनशिप के बगल में खाली जगह पर छोड़नी पड़ती है। गंदगी के कारण पूरे क्षेत्र में दुर्गंध फैल गई है और स्वास्थ्य संबंधी समस्या उत्पन्न हो गई है। नालियां, अच्छे रास्ते, हागंदारी मुक्त, गंदगी मुक्त रास्तों पर लाइट की सुविधाएं, सुंदर बगीचे, पीने का शुद्ध जल, यह सब सुविधा nagpur महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण द्वारा प्रदान की जाती है। मगर ऐसा नहीं हो रहा है, क्योंकि इस क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों की अनदेखी होने से इस क्षेत्र का विकास नहीं हो पा रहा है। nagpur महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण ने निर्माण कार्य शुरू होने से पहले कई शर्तों और सुविधा देने की मंजूरी दी, लेकिन दुर्भाग्य से ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। पूरे क्षेत्र में जगह-जगह गंदगी का मातम छाया हुआ है। बारिश की वजह से मलेरिया और डेंगू का प्रकोप बढ़ने से इस पूरे इलाके में स्वास्थ्य संबंधी समस्या निर्माण होने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता है। अगर समय रहते कदम नहीं उठाए गए तो इस पूरे इलाके में महामारी फैलने का डर पैदा हो गया है। गोटाल पांजरी, शंकरपुर और श्रीहरिवेड़ा दक्षिण nagpur विधानसभा और कामठी विधानसभा क्षेत्र की सीमा पर बसा होने से यहाँ का मतदार काफी संभ्रमावस्था में है कि समस्या का पार्ट कौन से विधायक के पास पड़े। गोटाल पांजरी, शंकरपुर और श्रीहरिवेड़ा ये सभी गांव कामठी विधानसभा क्षेत्र में आते हैं और कामठी क्षेत्र के विधायक टेकचंद सावरकर को आज एक ज्ञापन देकर इस क्षेत्र की गंभीर समस्या का जल्द से जल्द निपटारा करने का प्रतिनिधिमंडल ने आग्रह किया। विधायक टेकचंद सावरकर ने गोटाल पांजरी, शंकरपुर और वेड़ा हरिश्चंद्र के सरपंच सचिन इंगले, उप सरपंच आकाश पिसार, भाजपा तालुका प्रमुख सुनील कोहले और अरुण मेंढी को आश्वस्त किया कि यहाँ की पूरी समस्या का निराकरण तुरंत करेंगे और जल्द ही इस क्षेत्र में समस्या निवारण हेतु जनता दरबार का आयोजन करेंगे। इस समस्या के समाधान के संबंध में स्थानीय लोगों ने nagpur महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण से शिकायत भी की है। इतना ही नहीं तो मुख्यमंत्री के विशेष कार्यकारी अधिकारी और सरकार के अवर सचिव ने भी कार्रवाई को लेकर nagpur महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण को पत्र दिया है।
उनके पत्रों को भी नजरअंदाज कर दिया गया है। सचिव महाराष्ट्र सरकार ने भी प्राधिकरण को तत्काल कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। इसके बावजूद nagpur महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण जानबूझकर अनदेखी कर रहा है, ऐसा आरोप लगाया जा रहा है। अब गोटाल पांजरी, शंकरपुर और श्रीहरिवेड़ा के सभी रहिवासियों ने आंदोलन की तैयारी कर ली है। श्रीहरिवेड़ा के सरपंच सचिन इंगड़े ने nagpur मेट्रो समाचार से बात करते हुए कहा कि nagpur महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण ने इन सभी टाउनशिप को निर्माण कार्य की सम्मति देने से पहले ये सोचना चाहिए था कि इन टाउनशिप से निकलने वाला मल मूत्र और गंदा पानी कहाँ विसर्जित होगा। अभी भी बिना सोचे समझे निर्माण कार्य को धड़ल्ले से सम्मति दे रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि निश्चित तौर पर इस पूरे क्षेत्र में गंदगी फैल रही है और आने वाले दिनों में मच्छरों का प्रकोप भी बढ़ सकता है। ग्राम पंचायत एक छोटी संस्था है और नाग नदी का जो नाला है वो लगभग 3 से 4 किलोमीटर है। यहाँ तक गंदा पानी निकालने का खर्चा लगभग 3 करोड़ तक है और इतना खर्चा उठाने के लिए ग्राम पंचायत सक्षम नहीं है। सरपंच सचिन इंगले ने कहा कि हमने सभी संबंधित अधिकारियों को लिखित रूप से शिकायत की है, लेकिन स्थिति आज भी जैसी की तैसी है।
आमच्या या ग्रामपंचायतच्या हद्दीमध्ये गोटाळपांजरी, वेळाहरी, शंकरपूर या तिन्ही गावामध्ये अनेक अ, बिल्डर मोठ्या मोठ्या स्कीम उभारत आहे आणि त्या स्कीमला परमिशन एन एम आर डी म्हणा का एन आय टी म्हणा यांच्याकडून मिळत आहे. तरी पण त्या एन आय टींनी आम्ही पत्र पण व्यवहार केले आहे ग्रामपंचायततर्फे की आमच्या एरियामध्ये नाला नाही आहे आणि तुम्ही जो एस टी पी लावत असतो त्या एस टी पीचं मेंटेनन्स होत नाही त्या बिल्डरकडनं, तर त्या सोसायटी करून देतात ते बिल्डर आणि सोसायटीला त्रास होत आहे आणि ते जे पाणी आहे ते मेंटेनन्स न झाल्यामुळे एस टी पी ते उघड्यावर पाणी सोडतात आणि त्यामुळे हा आपला मच्छर म्हणा किंवा गंदगी म्हणा किंवा डेंग्यूसारखे मोठे आजार म्हणा हे या भागात निर्माण होऊ शकते. शक्यता अशी नाकारता येत नाही, कारण की खूप काही मोठ्या मोठ्या सिट्या एन एम आय डीनं कोणची बी गोष्ट पहिले स्पॉटवर बघून या ठिकाणी परिस्थिती काय आहे त्या तेव्हाच त्यावेळेला मोठ्या बिल्डरला परमिशन देण्यात यावी अशी माझी आग्रहाची विनंती बोलते. ग्रामपंचायत ही एक छोटी संस्था असते. त्या शोरलाईनला मला वाटते चा तीन ते चार किलोमीटर आमच्या अ, ग्रामपंचायतच्या हद्दीपासून जो नागनदीचा नाला आहे तो तीन ते चार किलोमीटर आहे आणि त्या तीन ते चार किलोमीटर पाणी पोचवायला मला वाटते दोन ते तीन करोड रुपयाचा खर्च आहे. तर ग्रामपंचायत इतका मोठा खर्च करणं शक्य नाही असं मला वाटते.
nagpur के गोटाल पांजरी से INBCN NEWS के लिए सुनील ताड़े की स्पेशल रिपोर्ट।